नमस्ते दोस्तों, Gyan Share चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे mutual fund के बारे में। इस वीडियो में मैं आपसे वो हर जानकारी शेयर करना चाहूँगा जो एक आम इंसान होने के नाते सबको जानना ज़रूरी है। स्कूल में, कॉलेज में हर तरह का ज्ञान तो मिल जाता है, लेकिन इन्वेस्टमेंट और फिनेंस से रिलेटेड बहुत ही कम जानकारी हम लोगों तक पहुंच पाता है। ये वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखना, क्योंकि ये जानकारी आपको ज़िंदगी के आखिरी मोड़ तक काम आएगी। आपको वो तरीका पता चल जाएगा जिससे आप मिनिमम रिस्क में अच्छी खासी प्रॉफिट बना सकते हैं। हर इंसान अपनी मंथली सैलरी से या फिर अपने इनकम से कुछ ना कुछ पैसे सेविंग करने की कोशिश करता है, लेकिन सेविंग करने से अच्छा है पैसे को कहीं इन्वेस्ट कर दिया जाए जिससे पैसे का वैल्यू समय के साथ बढ़ता रहे। क्योंकि पैसे को अगर हम ऐसे ही रहने देंगे तो वो अपना वैल्यू खो देगी, क्योंकि हर साल इन्फ्लेशन की जो रेट है वो चार से पाँच परसेंट तक बढ़ रही है। हमें अपने पैसे को ऐसे जगह इन्वेस्ट करना चाहिए जहां रिटर्न्स कम से कम इन्फ्लेशन रेट से तो ज़्यादा ही हो, वरना इन्वेस्टमेंट करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। इन्वेस्टमेंट के अलग-अलग तरीके होते हैं। सबसे पहला तरीका है सेविंग्स में पैसे को रखना। दूसरा तरीका है एफडी या फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसे को रखना। तीसरा तरीका है रियल एस्टेट, जहां लोग अपने पैसे से ज़मीन या प्रॉपर्टी खरीदते हैं। चौथा तरीका है गोल्ड या ज्वेलरी में इन्वेस्टमेंट करना। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा रिस्क लेना है तो आप हाई रिटर्न्स के लिए स्टॉक मार्केट या फिर mutual fund में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन तरीकों के अलावा भी आप क्रिप्टो करेंसी पर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जो एक नया तरीका है। मैंने क्रिप्टो करेंसी रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, आप चाहो तो Playlist Blockchain Gyan एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब जानते हैं इन सारे इन्वेस्टमेंट तरीकों में से सबसे अच्छा इन्वेस्टमेंट तरीका कौन सा है। सेविंग की अगर बात करें तो सालाना रिटर्न्स मिलता है चार परसेंट, जबकि इन्फ्लेशन रेट भी उतना ही है। यानी कि सेविंग्स में पैसे इन्वेस्ट करना आपके लिए ना लॉस होगा ना ही प्रॉफिट होगा। एफडी में इन्वेस्ट करना सबसे अच्छा तरीका नहीं मानता मैं, क्योंकि इसमें एक रेस्ट्रिक्शंस भी है कि आप एक टाइम लिमिट से पहले पैसे को विड्रॉ नहीं कर सकते, और प्रेजेंट जो रेट है, रिटर्न्स है, वो है सेवन टू एट परसेंट है। गोल्ड में इन्वेस्ट करना एक सही ऑप्शन नहीं है, क्योंकि गोल्ड का जो प्राइस है कुछ सालों से काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है और कुछ सालों से गोल्ड का प्राइस बढ़ा भी नहीं है। हाउसिंग या रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना कुछ लोगों का ऑप्शन होता है, लेकिन रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करने के लिए लाखों करोड़ों रुपए की ज़रूरत पड़ती है, जो एक आम इंसान के लिए पॉसिबल नहीं है। लेकिन फिर भी आप अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं रियल एस्टेट में तो आपको बता दूं कि रियल एस्टेट का जो प्राइस है कुछ सालों से काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है और वोलाटाइल है। इसी वजह से रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना भी प्रेजेंट टाइम में काफ़ी रिस्की है। स्टॉक मार्केट में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो स्टॉक मार्केट की अच्छी खासी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ साथ मार्केट का हर अपडेट्स आपके पास होना चाहिए, नहीं तो स्टॉक मार्केट में रिटर्न्स ज़्यादा तो है ही, उसके साथ साथ लॉस होने का चांसेस भी बहुत ज़्यादा है।
इसलिए अगर आप बिगिनर हो तो मैं पर्सनली आपको स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने की सलाह नहीं दूंगा। अगर स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना है, गोल्ड में नहीं करना इन्वेस्टमेंट, रियल एस्टेट में इन्वेस्ट नहीं करना है, तो इन्वेस्टमेंट करना कहाँ है? इन्वेस्टमेंट करना है mutual fund में। अगर आप बिगिनर हो जिसे स्टॉक मार्केट की ए बी सी डी भी नहीं आती है और आपको एक ऐसा ब्रोकर मिल गया या फिर एजेंट मिल गया जो ख़राब से ख़राब स्कीम भी आपको सजेस्ट कर दिया, तब भी आपको 8 से 10% तक का रिटर्न्स तो मिल ही जाता है, अगर आप Long term में इन्वेस्ट करते हैं तभी। अगर अच्छी स्कीम हाथ लग गई तब तो 22 से 25% तक का रिटर्न्स भी आपको मिल सकता है। अगर आपको mutual fund में इन्वेस्ट करना ही है तो Alice Blue application Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं। Alice Blue वेबसाइट का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। Alice Blue एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपना मन पसंदीदा कोई भी mutual fund में AMCs के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, कोई भी Brokerage चार्जेस नहीं लगती। अगर आपको डीमैट अकाउंट भी ओपन करना है तब भी आप Alice Blue के थ्रू ओपन कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, आपको बस इंस्टॉल करना है और साइन अप करना है। अब आते हैं दोबारा mutual fund में। mutual fund में AMCs होते हैं जिन्हें एसेट मैनेजमेंट कंपनी भी कहा जाता है। जब आप mutual fund में इन AMCs के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं तब एक्सपर्ट्स का एक टीम आपके पैसे को अलग-अलग कंपनी के शेयर में इन्वेस्ट कर देती है, जहां से अच्छी रिटर्न्स आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। मान लीजिए आपने वन थाउजेंड रुपीज़ लगाए, तब AMCs आपके पैसे को सौ सौ रुपये करके दस अलग-अलग कंपनीज में लगा देगी, ताकि गलती से कोई एक कंपनी भी लॉस में चला जाए तब भी आपको अच्छी रिटर्न्स मिलती रहे। इसमें आपको स्टॉक मार्केट के अपडेट्स जानने की भी ज़रूरत नहीं है, ना ही बार-बार आपको स्टॉक खरीदने की या बेचने की ज़रूरत है। आपने बस पैसे इन्वेस्ट कर दिए और रिटर्न्स आपको मिलते रहेंगे। एसेट मैनेजमेंट कंपनीज आपका फंड को मैनेज करने के लिए थोड़ा सा चार्ज भी लेती है, जो कि बहुत ही कम है, क्योंकि उनको भी तो अपने एक्सपर्ट्स का टीम मेंबर्स को पे करना है, जो दिन रात स्टॉक मार्केट का रिसर्च करके आपके पैसे को अच्छे अच्छे शेयर्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं। आपने एसआईपी के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। हर महीना अपने सैलरी से कुछ अमाउंट का एसआईपी करा लीजिए। सैलरी से पैसे कटते रहेंगे तो ट्रांजैक्शन का झमेला भी नहीं रहेगा। जब चाहे आप एसआईपी का अमाउंट बढ़ा सकते हैं और जब चाहे आप एसआईपी का अमाउंट कम भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मुझे अभी शेयर्स बेचने हैं तब भी आप शेयर्स बेच सकते हैं और दो दिन के अंदर आपके पैसे आपके अकाउंट में आ जाएंगे। ये रहा mutual fund के बारे में बेसिक जानकारी, जो हर किसी इंसान को जानना बेहद ज़रूरी है। फिनेंस mutual fund से रिलेटेड और भी वीडियोस आते रहेंगे, इसलिए जल्द से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।